हलो एवीवन वेलकम और वेलकम पाक्त माई चैनल मैं हो पुनम राश्पूत I hope you all are doing good आज की जो मारी वीडियो होने वाली अगीन मीश्र साड़ी होल होने वाला है और आज की होल में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही प्यारी प्यारी वेडिंग वियर पार्टी वियर साड़िया क्योंकि वेडिंग सीजन आने वाला है पार्टी जाने वाली है तो हमें चाहिए बहुत ही प्यारा प्यारा कलेक्शन तो आज मैं वही आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ सबी के link मिल जाएंगे description box में वहां से आप easily इन सबको buy कर सकते हो और मैं comment में pin भी कर दूँगी pin comment में क्योंकि description से YouTube कुछ link को हटा देता है और एक दो link तो जरूर ही हटा देता है तो आप लोगों को problem होती है तो इसलिए मैं comment में pin कर दूँगी जो मैंने कर दूँगी ती वही जूलरी है इनके link पे मैं description box में दे दूँगी भी start करते है अपनी first sari से जो की बहुत ही प्यारी सी है first sari आप देखोगे party function के लिए जिन लोगों को lightweight में कुछ ही है ये sari net की है और इतनी प्यारी sari है ना बहुत ही प्यारी colorist का green है लेकिन और फी color आपको इसमें मिल जाएंगे बहुत ही प्यारे प्यारे से color इसमें आपको मिल जाएंगे ये जो sari है ना वियर करने के बहुत अच्छी लगने वाली है बहुत heavy work के साथ है लेकिन बहुत ज़दा light है कुछ इस तरह की sari आपको मिलेगी इस पर पूरी पे ना बहुत अच्छा work हो रखा है ये आप देखो इस तरह का इस तरह का work जरी work आपको पूरी साडी पे मिल जाता है पूरी साडी पे जरी का और sequence का work है जरी जो है ना वो blackish golden जो होती है ना वाली यूज की गई है और इधर भी border है ये पल्लू portion के side भी उपर भी और नीचे भी finishing आप देख सकते हो कितनी अच्छी embryo में किनारी पे हलका सा cut work create किया गया है इस तरह का आप देख सकते हो बहुत ही प्यारी finishing के साथ work किया गया है और इधर पूरे पे भी देखो कि आप ये embryo है जो कि धागे की और sequence की embryo है बीच बीच में पूरी साड़ी पे ये आप देखो lining के साथ create की गई है perfect है किसी भी wedding के लिए किसी भी party के लिए day party night party दोनों में आप इसको वियर कर पाऊगी बहुत soft net है and party function में आपको बहुत अच्छा look मिलने वाला है इस साड़ी का तो highly recommend piece है ये upper portion पे ये work जो है वो full पे मिलेगा और lower portion पे ये work जो है नीचे नीचे मिलेगा उपर के side plane मिलने वाला है और नीचे के side आप देखो इस तरह से designing की गई है ये embryo पूरी साड़ी इस तरह से मिल जाएगी और उपर के side इस तरह से design create करा गया है नीचे के side same ये border मिलेगा पूरी साड़ी इस तरह की मिलेगी full पे ब्राइडी है look बहुत अच्छा आने वाला है अंदर से मैं आपको पता देती हूँ जो कि बहुत थोड़ा से portion plain मिल रहे है आपको जो कि है एक मीटर portion आपको plain मिलेगा तो हलका सा जादा टकिन कर लीजेगा तो ये plain portion नहीं आएगा ये border एक मीटर के बास से start है साड़ी बहुत जादा प्यारी है and color इसमें और भी मिल जाएंगे आप अपने according ले सकते हो ये color मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था इसने मैंने ये try किया इसका जो blouse का fabric मिलेगा वो आपको मिल जाता है 80 cm fabric मिलेगा silk वाला fabric है और आप देखोगे जैसी ना pleats portion पे नीचे के side embroidery है ना साड़ी पे same embroidery हो रखिये जरी की और sequence की embroidery है इस तरह की आप देखो ये और यहां तक है ये आप front या back बनवा सकते हो sleeves बनवा सकते हो अधर के side मिल जाएगा plain portion काफी प्यारी साड़ी है link description box में है highly recommend pieces जरूर try किजेगा कि किस तरह की साड़ी आना बहुत ही कम मिलती है second sari fully stitch blouse के साथ होने वाली है बहुत ही प्यारी सी साटन की sari है इसका blouse मैं आप लोगों को दिखाऊं तो आप देखो full embroidery के साथ आपको blouse मिलेगा ये आप देखो कितनी प्यारी सी embroidery है कितनी heavy जरी sequence की embroidery हो रखी है बहुत ही प्यारी सी और धागे के embroidery भी है छोटे बड़े सारे ही sequence यूज किया गए है finishing के साथ work है अच्छे से stitch किया गया है blouse ये आपको back मिल जाता है ये आपको front मिल जाता है same back और front एक जैसे मिलेंगे दोनों पे full embroidery मिलेगी sleeves इस तरह की मिलेंगी back side पे आप देखो neck पिना ये डोरी भी लगा के दी गई है बहुत ही प्यारी सी साड़ी है ये अंदर से मैं बता दो blouse का जो inner लगाया गया है अच्छी quality का है और pad लगाया गया है वो सिर्फ okay okay quality के है अच्छे नहीं दिये गई है लेकिन ठीक है और price के according अगर मैं बात करूँ सही है इस print lock करके नहीं दी गई है ये आप देख सकते हो धागे निकल रहे है ये आपको अपने आप से करानी पड़ेगी और अगर आपको खोलना है न तो थोड़ी से finishing की कमी रखी गई है ये आप देखो चोटे बड़े फाबरिक हो रहे है और price के according अगर मैं देखो तो बहुत अच्छा है फाबरिक वगेरा सारी चीज़े अच्छी है बट सिलाई में थोड़े से finishing की कमी है बलाउस बहुत ही प्यारा है और इस साड़ी के साथ और भी बहुत सारी साड़ियों के साथ आपके चल जाएगा heavy work के साथ blouse है साड़ी कुछ इस तरह की मिलती है blouse और साड़ी दोनों का ही फाबरिक साटन फाबरिक है अच्छा वाला फाबरिक है साटन में भी दो-तीन तरह के फाबरिक आते है बहुत हार्ड सा होता है बहुत सॉफ्ट होता है तो यह सॉफ्ट वाला फाबरिक है कुछ इस तरह का फाबरिक मिलेगा प्लेन साड़ी है किनारी पर अब देखोगी यह लेस आपको मिल जाएगी उपर नीचे और पल्लू पोशन के साइड इस पे भी बहुत ही प्यारी सी धागी की सीक्विंस की जरी की एमराइडी हो रखी है बहुत ही नीट एंड क्लीन बियर करने के बाद साड़ी बहुत ज़्याद अच्छी लगेगी क्योंकि इस पे न हैवी वर्क का ब्लाउज है साड़ी सिंपल सी है सिर्फ एक बादर दिया हुआ है तो बहुत ही प्यारी लग रही है साड़ी इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा पूरी साड़ी पे यही वर्क मिल जाता है बादर और अंदर से सिर्फ इतना सा पोर्शन प्लेन मिलेगा तो इसमें बिल्कुल भी प्लेन पोर्शन नहीं आरेगा साड़ी हाइली रिकमेंड है इसमें कलर अप्शन आपको बहुत सारे मिलेंगे जो भी कलर आपको पसंद आए आप वो ट्राई कर सकते हो साड़ी हाइली रिकमेंड है सूप अभ डील है बहुत नीट एंड क्लीन, इसका जो वर्क है ना बहुत ही, मतलब अच्छी वालिटी वाला वर्क है, रिच लुक देने वाली साड़ी है, यह बहुत ही पॉफिक्ट है, किसी भी वैडिंग वगरा में आप वियर कर सकते हो, पूजा में वियर कर सकते हो, बांदनी में भी बहुत अच्छा लुक मिलेगा, बॉडर आप देखो कि नारी पे और जिस पर हो रखी है, अमराइडी, गोटा पटी और जरी की अमराइडी है, बहुत ही फिनिशिंग के साथ है, इसका व्रक मुझे बहुत जादा पसंद आया, बहुत फिनिशिंग के साथ, इस पर वोक कि बहुत ही प्यारा सा इतना चोड़ा बॉडर दिया हुआ है जो कि उपर नीचे और पल्लू पोशन के साइड पूरे पे आपको ये बॉडर मिल जाएगा और इधर पल्लू पोशन के साइड आपको ये टसल्स भी मिलेंगी छोटी-छोटी टसल्स लगाई गई है ये अब देखोगी ये सारब प्रेंट है जो कि प्रिंट ऊपर से है लेकिन ये पृरिंट शटने वाला नहीं है और ये जोरजट फाब्रिक में है फाब्रिक बहुत जादा आच्छा वाला जो साथी प्यारा सा बर दियेगे और बीच-बीच में वेडरिक के बहुत प्यारे से फिल इसको जरूर लीजेगा कि इसके जो कलर भी यूज किये गए है ना साडी में बहुत ही पॉफेक्ट है इसमें ब्लू येलो ओफ वाइड ग्रीन सारे ही कलर यूज के गए जिसके वज़े से लोग भी बहुत अच्छा रहा है और इसका प्रिंट के कलर भी ना बहुत खिल के आ उस पर ये नीचे नीचे है और जो अपर पोर्शन है उस पर पूरे पर हैं ये फ्लार एम्राइडी वाले अंदर से गर मैं बात करूं तो एक मीटर फाब्रिक छोड़ के तब ये बॉडर स्टार्ट हो रहा है तो थोड़ा से बॉडर मतलब अंदर पीछे के साइड प्लेन लेकिन इसको आप जादा थोड़े से जदा टक इन कर लोगे तो नहीं आएगा और वैसे साड़ी बहुत ज़ादा प्यारी है उसके साथ मिल जाता है इसका ब्लाउस जो कि जॉड़ ज़ाबरिक में ही इसी में अंदर के साइड मिलता है प्लेन फाब्रिक है 80 सेंटीमीटर एक लिए ब्लाइक किनारी पे ये बॉड़र मिल जाएगा इस तरहा का बॉड़र ये आप देखो सेम जो साड़ी पे बॉडर है वो दिया गया है और किनारी पे पीन भी लगी हूई है जो की बहुत जादा प्यारी लग लग री लग्री लग जिसमें गॉल्डन कलर की गो प्यंब से पीज़ड़ी ये लगी है क्यों क्योंकि इसमें छल्की सी भी ड़लनस नहीं है जो lote है ना जैसे newly married हो आप तब भी try कर सकते हूं एकदम मतलब ऐसा लगेगा कि खिल की आएगा dullness इसमें बिल्कुल भी नहीं है लिंक description box में है ज़रू try किजेगा perfect साड़ी है next जो हमारी साड़ी है वो है silk lover के लिए बहुत ही प्यारी सी silk की साड़ी है और weaving के वाग के साथ border है embroidery धागे की पूरी साड़ी पर मिल जाती है color बहुत ही प्यारा सा है यह साड़ी ऐसी है कि CBH group का wear कर सकते है और अगर आप teaching वगेरा करते हो तो बहुत जादा प्यारी लगेगी और function वगेरा में भी आप इसको wear कर सकते हो बहुत ही प्यारा सा piece है अभी मैं open करके आप लोगों को दिखाती हूँ कि यह साड़ी आप लोगों को भी बहुत जादा पसंद आएगी इसमें भी color option आपको और भी मिल जाएंगे यह color भी बहुत जादा प्यारा है यह जो साड़ी आपको मिलेगी इस पर यह border आपको मिलेगा जोकि जरी का weaving work के साथ border है और यह border आपको ऊपर और नीचे दोनों साइड एक जैसा weaving का border मिल जाएगा और नीचे के साड़ी आपको मिलेगी border के ऊपर यह धागे की embroidery जोकि बहुत ही प्यारी सी embroidery है जिसमें color भी सरे color hand बहुत ही finishing के साथ work किया गया है नीचे पूरी साड़ी पर यह धागे का embroidery का border मिल जाता है और बीच में इस पूरी साड़ी पर आपको मिल रही है यह आप देख सकते हो बीच बीच में पूरी साड़ी पर यह embroidery हो रखी है जोकि बहुत जादा प्यारी लग रही है बाक को ट्राइ ओन में तो overall साड़ी आपको इसी तरह की मिलेगी इसका पल्लू कोशन में आप लोगों को दिखा देती हूं इसका जो पल्लू कोशन है वो कुछ इस तरह का मिलेगा सेम कलर में है लेकि गोल्डन कलर का जो विविंग में ही न डिजाइनिंग दी गई है कुछ ला बिल्कुल भी पोर्शन प्लेन नहीं आएगा सिर्फ इतना सा पोर्शन जो है न ये एम्पराइडी से छोड़ा हुआ है जो कि आप देखो सिर्फ इतना सा पोर्शन बगी एम्पराइडी यहां से ही स्टार्ट है तो इतना सा पोर्शन प्लेन आएगा वो भी क्या है कि फाब्रिक जो है आपको एक मीटर मिल जाता है तो अच्छे से आपका ब्लाउस बन जाएगा हाईली रिक्यमेंड साडी है अगर आपको सिल्क में कोई साडी चीए तो इसको ट्राइ कर सकते हो पॉफेक्ट है यह साडी लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप में जो साडी आप लोगों को दिखाने माली हूं वह साडी आप लोगों को बहुत जादा पसंद आएगी यह गर्ल्स वुमिन्स अभी के लिए है अगर आपके फामिली में किसी की वैड और पार्ट फ्वंक्शन के लिए नाइड़ पार्टि के लिए बैस्ट साडी है यह सब्सुए सी क्विन्स लहीं है लेकिन सी कूण सहां बहुत बड़ा-बडासनी है जो बहुत छोटे pixels लाता है वाला बे आइं पे और वह दागे के साथ लगाएगाया है मतलब जरी इसमें यूज नहीं की गई है जिसके वज़े से बहुत जादा प्यारी लग यह देखो आफ ब्यार करने के बाद किस तरह की लग रही है वो आप ट्राइओन में देख सकते हो किनारी पे कुछ इस तरह का बॉर्डर बनाए गया है हलका सा कट वर्ग भी है और तीनों साइड यह बॉर्डर मिल जाएगा बीच में पूरी साड़ी इस तरह की मिलेगी जॉर्जट फाब्रिक है साड़ी बहुत जादा प्यारी लग रही है पॉफेक्ट है वैडिंग वगेरा के लिए अपर पोशन पे यह सीक्विंस और मतलब एमब्राइडी फुल पे म मुझे तो इस तरह की साड़ी बहुत जादा पसंदें पाल्टी फुक्शन में थोड़ा चटक चीज़े यानि सीक्विंस बग्यारा जादा अच्छा लगता है कलर भी डाक मुझे जादा पसंद आते हैं तो आप यह ट्राइ कर सते हो गर आपको इस तरह की साड़ी पसंद तो थोड़े से जादा तागिन आप अंदर कर लीजेगा क्यू कि साड़ी बहुत जादा प्यारी है और प्राइस के अगोर्डिंग पॉर्फेक्ट पीस है इसको जो ब्लाउस का फ़ाब्रीक तया हुए है इसको जरू हाला अच्छे से आपका ब्लाउस बन जाएगा जो है अगेन बहुत ही प्यारी सिया आप बोलूगे सारी साडियों को ऐसा ही बोल रहे हैं तो सारी साडिया ही बहुत जादा प्यारी रिसी हुई है तो इसलिए मुझे बहुत जादा पसंद आई है तो मैं बहुत जादा प्यारी ही बोलूगी लेकिन जो बेकार रिसी होती है मैं ये भी बोलती हूँ कि ये बिकार रिसी हुई है तो अभी आज के हॉल में अभी तक अच्छी साडिया ही आ रही है तो ये आप देखिए ये जो है सीफॉन फाब्रिक में है ब्लैक लवर्स के लिए प्रिंटिड भी है और ब्लैक कलर भी आ रहा है ब्लैक, वाइट, रेड, ग्रीन बहुत सारे कलर है साडि न वियर करने के बाद बहुत कमफर्टेबल और बहुत प्यारी लगने वाली है ये जो साडि आपको इस तरह की प्रिंटिड साडि मिलेगी सारा प्रिंट अंदर से है बहुत ही प्यारी है बेस कलर, ब्लैक है बाकी उपर काफे सारे कलर यूज किये गए है सारा प्रिंट अंदर से है किनारी पर ये एमराइडी हो रखी है बहुत ही प्यारी सी ये आप देखो, ये न उपर से बाडर लगाया गया है कुछ लेकिन पता नहीं चल रहा है इसा लग रहा है कि सी में है इस तरह का बाडर लगाया गया है जिसमें गोटापटी और सीक्विंस और जरी का वर्क हो रखा है इस तरह से फाबरिक सीफॉन है तो हलका लाइट वेट है और इस जरी में हलका से ये फासर आए इसके साथ ये प्राब्लम हो रही है लेकिन वैसे साड़ी बहुत जादा प्यारी लग रही थी बस इसमें एक ही प्राब्लम है कि जो फाबरिक सीफॉन है और बहुत लाइट वेट है और ये जो जरी है ये इस तरह से इसमें बार बर फासरी है तो थोड़ा सापको इसको समहाल के रखना पड़ेगा साड़ी का लुक बहुत अच्छा आने वाले ये बार्डर आपको उपर नीचे और पल्लू पोशिन के साइड मिल जाएगा बहुत अच्छी फिनिशिंग के साथ इसमें किया गया है साड़ी बहुत प्यारी लगेगी जब आप वियर करोगे बस आपको समहाल के रखना पड़ेगा क्योंकि ये जरी वाले फाब्रीक में फसरी है इसके धागे फसरे है बाकि साड़ी बहुत ज़ादा प्यारी है आप देख सकते हूँ वियर करने के बाद बहुत अच्छी लगेगी एंड एकदम कमफर्टेबल लोग इसके साथ आपको मिलेगा कमफर्टेबल रहेगी ऐसे भारी-भारी सी कुछ भी इसमें वर्क नहीं है एक ही प्रॉब्लम में जो मैंने अब लोग के साथ शेट कर दी सम्हाल के रखिएगा नहीं फसेगी अंदर की साड़ इसका ब्लाउस अटेच किया गया है जो की है रेड कलर में बहुत ही प्यारा लगेगा जब ब्लाक एंड रेड का कॉम्बिनीशन बनेगा इस साड़ी के साथ रेड ब्लाउस बहुत प्यारा लगेगा 80 cm फाब्री के हलकी सी गोल्डन की लाइनिंग भी है फाब्रीक बहुत जादा सॉफ्ट है अच्छी से अपका ब्लाउस बन जाएगा बाकी ट्राई उन में आपको क्लियर हो जाएगा इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा अगर आपको पसंद आए ना तो ट्राई कीजिएगा पॉफेक्ट साड़ी है अगेन हम आजाते हैं पार्टी लवर्स पे तो पार्टी के लिए पाफेक्ट साड़ी है यह जो की है औरगेन्जा फाब्रीक में औरगेन्जा फाब्रीक वियर करने के बाद वैडिंग बगेना में बहुत प्यारा लगता है क्योंकि इसमें होती है हलकी सी शाइन तो साइन वाली जो साड़ी होती है आप लोगों को पता है पार्टी फंक्षन में वैडिंग मगेना में बहुत जादा प्यारी लगती है तो साड़ी पर अब देखो कितनी अच्छी अच्छी अब रईडी है किनारी पर बहुत ही प्यारी सी पूरे पे न धागे की और सीक्विंस के अब रईडी है यह बॉर्डर आपको उपर नीचे और पल्लू पोशन के साइड इसी तरह से मिल जाएगा बहुत ही प्यारा सा बॉर्डर है यहां पे इस वाले पोशन में थोड़ी सी अब्राइडी छूटी हुई है तो इसी पीस में हो गई या ऐसा नहीं कि सभी में हो जाए इसमें थोड़ी सी प्राब्लम है इसको मैं एक्सचेंज करा लूँगी लेकिन आपको पॉफेक्ट पीस मिलेगा जहां तक मेरा आइडिया है क्योंकि ऐसा हो जाते है किसी किसी पीस में डिफेक्ट निकल जाते है थोड़ा सा डिफेक्ट है इसमें यहां पे एम्राइडी छूटी हुई है वैसे साड़ी बहुत ज़दा प्यारी यह बोडर आपको उपर नीचे और पल्लो पोशन के साइड मिल जाएगा कलर आप देखो बहुत ही प्यारा सा है और भी कलर आपको मिल जाएंगे बढ़ यह कलर मुझे बहुत जादा अच्छा लग रहा है बीच में भी पूरी साड़ी पे इस तरह की अम्राइडी है यह आप देखो पाब्रिक और गेंजा है तो आप लोगों को पता है परफेक्ट लुक मिलने वाला है अम्राइडी भी बहुत अच्छी है और पॉफेक्ट है वगेरा के लिए साड़ी अपर पोशन पे अम्राइडी फुल पे मिलेगी लोवर पोशन पे अम्राइडी हाफ तक निलेगी से थोड़ा से कमें 90 cm आप समझ सकते हो उसके बाद ये वाउक स्टार्ट है तो हलका से टाकिन जादा कर लीजेगा अंदर के साइड तो बिल्कुल भी प्लेन पोशन नहीं आएगा बहुत ही प्यारा सा पीस है इसको जो ब्लाउस है सेम इसी तरह का मिलेगा लेकिन अंदर स अटेच करा गया है ये आप देखिए इस पे भी एंब्राइडी है ब्लाउस का फाबरिक है 90 cm एंब्राइडी हो रखिए और वीच बीच में सेम साड़ी जैसी एंब्राइडी हो रखिए तो सेम ही है और इसको आप वाइड ब्लाउस के साथ भी वियर कर सकते हो बहुत अच अगें सेल्क लवर के लिए साड़ी आ गई है रेड कलर की बहुत ही प्यारी से साड़ी ये भी वैडिंग वगेरा में बहुत जादा अची लगेगी बहुत ही प्यारी सी साड़ी है इस तरह की एक साड़ी मैंने अल्रेडी शेयर की लेकिन उसको फाबरिक अच्छा नहीं और या फिर जिनकी नियूली वैडिंग हुई है मतलब अब भी नियूली वैड हो तो वो भी आप इस साड़ी को ट्राइ कर सकते हो बहुत ही प्यारा लग रहा है जैसे आपने देखा हो गरे जो रेड गलर पहनते है न कर्वाल चौत प्यारा सा इस कलर के लिए मैं बहुत परिशान रहते हैं इस कलर की साड़ी जल्दी से मिलती नहीं है और यह वाला कलर और सिल्क उपर से बहुत पॉफेक्ट लगता है तो यह साड़ी मुझे बहुत ज्यादा पसंदा है इसमें ना कॉपी भी मिल जाएंगी आपको जो कि बहुत हलका वाला सिल्क होता है उसका स लेकिन यह पॉफेक्ट सिल्क में साड़ी है उपर के साइड यह बॉटर मिलेगा आपको देखो इसमें ना कितने अच्छे कलर यूज किये गए है और वर्क जो है ना बहुत ही प्यारा सा है डिजाइनिंग भी बहुत डिफरिंट है बहुत प्यारी रिच लुक देने वाल इसमें लोटस बने हुए हैं पिकॉउग बने हुए हैं तो लाइक नियूली वैड जो होती है वो भी इस तरह की साड़ी बहुत अच्छी लगेगी तो यह साडी बहुत जादा प्यारी ओवर उल साडी इसी तरह की मिलेगी पॉफेक्ट सिल्क बहुत प्यारा है बहुत जब आप अच्छे से वियर करोगे इस साड़ी को लोग बहुत अच्छा एगा इसका पूरी साड़ी आपको इसी तरह की मिलने वाला आप मैं दिखाते हो इसका पल्लू पूशन जो की इस तरह का मिलेगा ऐसे मैं आप लोग के साथ दिखाते हूँ यह आप देखे कुछ इस साड़ी आप देखे की डिजाइनिंग लेकिन बहुत प्यारी लग रही है इसका सेल्क भी बहुत अच्छा है इसका कलर भी बहुत अच्छा है और साड़ी है हाईले रिक्रिमेंड लेंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देदूगी साड़ी को अगर आपको पसंद आए जरू ट्राई किजेगा अन्दर से इसमें कुछ पोशन प्लेन मिलता है पहले तो हम इसका ब्लाउस इसमें मिल जाता है जो कि आप देखो यहां तक आपको मिल जाएगा ये उसके बाद यह जो साड़ी में वाड़ यह है ना प्लेन पोशन प्लेन यह जो कि अंदर के यह आप देखो, इस तरह का, यह आपको प्लेन नजर आओगा लिकिन प्लेन नहीं है, इस में हलका साना, मतलब अंदर के साइट से ही, विविंग में ही ना, सेम कलर से, फ्लारिस क्रियेट किये गए हैं, यह आप देखो, इस तरह से, आपको क्लियर हो रहा होगा, और किनारी यह बॉर्डर भी मिल जाता इस तरह का, जो कि आप स्लीव पे या फिर बैक वगेरा पे लगवा सकते हूं, साडी बहुत जादा प्यारी है, हाईले रिकमेंड साडी है, सिल्क में प्रॉपर रेड कलर में, अगर अपको कोई साडी चाहिए तो इस साडी को जरूर राई सिंपल सोवर सी है, बट लोग अच्छा मिलेगा, कलर बहुत ही प्यारा सा है, इस साडी मिलेगी आपको बांधनी प्रिंट में, इस तरह का प्रिंट पूरी साडी पर मिल जाएगा, यह आप देख सकते हो, उपर के साडी यह गोल्डन कलर का जरी का विविंग वर्क में इस तरह का बॉडर आपको नीचे के साडी में जाएगा, इस तरह का बॉडर, बहुत ही प्रिंटेट साडी है, ओवरॉल साडी इस तरह की मिलेगी, बांधनी प्रिंट में सिंपल सोवर सी डेली वियर साडी है, जो की पॉफेक्ट लगने वाली है, और साथ में ना इस तरह का बॉडर आपको पॉर्लू पोशन पर मिलेगा, और नीचे वही जो साडी वाला बॉडर है, वो मिल जाएगा, तो ब्लाउस बनने के बाद साडी बहुत जाएगा, और वाइड ब्लाउस के साथ भी आप इसको वेर कर सकते हैं, और बहुत अच्छा लूक आएगा ब्लाउस के जो फाब्रीक 80 cm दिया हुआ है, अच्छी साडी है, आप प्राई कर सकते हो, अगर कमफर्टेबल आपको कोई बांधनी में, सिंपल सोवर सी साडी जाएगा, लिंक डेस्क्रिप्शन बॉक्स में मल जाएगा, नेक्स्ट जो हमारी साडी है, यह भी बहुत ही प बांधनल बीच में से डिफरेंट कलर की मिलेगी, जाडी जरी का जो वफनी पेसरी पार है, पूरी साडी बहुत ही प्यार लगरी है नीचे के साडा अपको यह पूर प्यार लगई है, यह यह र преступ perUST इसमें कुछ अलगी फाबरिक की से तक तक जो ह lado है तो दमा फोलग है फोल तो थोड़ा मीप फाबरिक जो की बहुत सॉफ्त बालяз यह ठूदा है तो ह Mason Square is being good वर्ट है और बैक से कुछ इस तरह की आपको मिलनेवाली है यह बेग बस इसको समहाल के रखना पड़ेगा क्योंकि इसके जो धागे होते हैं इसे इहां से वो निकल जाते हैं क्योंकि कुणि कुछ जिग जख टाइप का वर्ट मिलेगा इस तरह का और ऊपर के साइड मिलेग चूट असा वाडर इस तरह का तो साड़ी बहुत जादा प्यारी लगेगी, कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा है और इसमें और भी कलर आपको मिल जाएंगे, पूरी ओवरॉल साड़ी आपको इसी तरह की ये मिलने वाली है, अंदर से ही इसी तरह की मिलेगी और ओवर इसमें पल्लू अलग से नहीं है, प्रॉपर साड़ी एक जैसी है, और इसको जो ब्लाउस का फाब्रिक है वो भी सेम इसी तरह का है, लेकिन अलग से दिया हुआ है, ये आप देखो इस तरह का, सेम है, बिल्कुल बस कट करा गया है, उसमें से 80 cm है, ये सेम फाब्रिक दिय हुआ है, और इसमें पल्लू भी अलग से नहीं है, बट साड़ी का लुक बहुत अच्छा रहा है, वियर करने के बाद बहुत अच्छी लगेगी, और मेरी जो एडवाईस में आप इस तरह का ब्लाउस भी वियर कर सकते हो, प्लेन ब्लाउस ज्यादा अच्छा लगेगा इ तो यह थी आज की हमारी वीडियो आई हो, कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, आपकी लोगों के लिए हैल्फुल हुई होगी, वीडियो कैसी लगी है, प्लीज मुझे कॉमिन बॉक्स में जरूर पताएगा, और ऐसी बहुत सरी अच्छी वीडियो देखने के प्लीज चानल को सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा घंटी के आईकन के साथ, जिससे जैसे ही मैं वीडियो डाल हूँ, आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप साडियो को बाई कर सको, क्योंकि बहुत लेट अगर आप साडियो को देखते हो ना, तो साडिया आउट जल्दी से वीडियो देखिए, जल्दी से बाई कीजेगा, सबी कि लेक्डिक डिस्कुप्शन बॉक्स में और पिन कॉमेंट में आपको मिल जाते हैं, मेरी हर वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो कैसी लगई ये वीडियो और आज की हॉल में आप लोगों को कौन का से साधिया पसंद आईए मेरे साथ शेयर जरूर कीजेगा मिलूंगे आप से एक बहुत जाद अच्छी वीडियो की साथ आज के लिए बास अतना ही दब तक के लिए see you take care, bye bye